तो हलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग मैं हूं अंकोर और स्वागत है आपका मेरे और आपके अपने चैनल कॉमिक बुकाय पर आज की वीडियो में हम प्राइड आफ द बीश्ट के पार्ट 4 को देखेंगे और देखेंगे कि क्या बीश्ट गोहान वेजिटा की अटैक से बच पाता है या नहीं दप्राइड और दबीश्ट की बहुत ही कमाल की मांगा को निकाहे डार्क हांसोने और उससे जोड़े सबी लिंक में ने चे डिस्क्रिप्शन में दे दी हैं तो चाहिए और मांगा की क्रेटर को पूरा सपोर्ट दिखाईए दोस्तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलेगा और वीडियो को अपने दूस्तों के साथ शीर भी जरू कीजिगा जिन लोगों ने पे तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चानल को सब्सक्राइब कर ले ताकि उन्हें सारे की सारे वीडियो श्टान टूटाएं मिलती रहे तो चलिए दूस्तों बिना तेरी करें अपने वीडियो पर आते हैं लास्ट वीडियो के एड में हमने देखा था कि वेजिटा गोहान पे एक बहुत ही ताकतवर अटैक करता है पर गोहान वेजिटा के इस अटैक से बिल्कुल भी नहीं कवराता और बहुत तेजी से वेजिटा की तरफ बढ़ रहा होता है वेजिटा का अटैक आखिरकार गोहान तक बहुत जाता है और गोहान एक हाथ से उसके अटैक को रोकता है वेजिटा के इतने ताकत और अटैक को रोकने के बावजूद भी गोहन को जरा से इतिकत भी नहीं आती इसके बाद गोहन इक्टम से ही चलाता है गोहन बूलता है वेजिटा मैं तुमें पहले ही बोल चुका हूँ कि तुम मुझे अंडरेस्टिमेट मत करो गोहन इक्टम से ही वेजिटा के अटैक को उल्टा कर देता है और अब वेजिटा का अटैक वेजिटा की तरफ ही बढ़ रहा है हम देखते हैं कि वेजिटा भी गोहन के ऐसा कर पाने के विए से काफ साथा चौक जाता है उसने उमीद नहीं करी थी कि गोहान भी ऐसा कुछ कर पाएगा गोहान ने वेजिटा के अटैक को वापस वेजिटा पर इती तीजी से फैका होता है कि वेजिटा अपना आपको बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर पाता ये अटैक बहुत तीजी से वैजीडा तक पहुचाता है और हम देखते हैं कि आखिरकार ये अटैक वैजीडा से टकरा गया जिसके बाद एक बहुत ही जबर्दस धमाका होता है अटैक खतम होने के बाद हम देखते हैं कि हर तरफ धूल मिट्टी होती है और धोल मुटी चटने के बाद हम वेजीटा की हालत को देखते हैं वेजीटा की हालत का अफ़से दा खराब लग दे होती है हाला कि वेजीटा ने अपने हाथों को आगे लाके अपना को इस अटैक से बचाने की कोशिच करी पर फिर भी वेजीटा बहुत साथ गाल हो गया है वेजीटा बोता है कि मुझे विश्वास नहीं होता कि इसके लिए मुझे त्वी साथ ताकत का इस्तमाल करना पढ़ रहा है वेजीटा ने अभी इस ऐस अटैक के साथ वेजीटा तक पहुँछ जाता है इस पीच में उसने अपने सबसे ताकतवर अटैक में से एक यानि कि मासेंको सापो को तयार कर लिया होता है और अब वो डारेक्ली वेजिटा के उपर है ताकि वो इस अटैक को वेजिटा पे डारेक्ली शूट कर सके आकिरकार गोहान ये अटैक वेजिटा पर शूट करता है और मासेंको सापो बहुत तेजी से वेजिटा की तरफ चाता है जैसे ही ये अटैक वेजिटा से रख राता है वेजिटा इस अटैक को रोकने की कोशिश करने लग जाता है वेजीटा थोड़ी बहुत दिक्कत में लगने लग जाता है हम देखते हैं कि उसके सर में से खोन भी निकल रहा है वेजीटा अपने मन में बोलता है कि मुझे धिहान रखना होगा कि मैं इस अटैक के चलते कितना डैमेज अपने उपड ले रहा हूँ अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो हो सकता है मैं अपने आपको दिक्कत में डाल दू वेजीटा एक दम से ही अपने हाथों से कुछ करता है ऐसा रखता है कि वेजीटा इस अटैक के साथ कुछ करने वाला है एक दम से ही GoPro한 का अठाक Vegeta को पीछे पुछ करने लग जाता है ऐससे लखता है की यह अठाक आखिरकार Vegeta से ठकरा गया Vegeta काफ़ जाता गहल लगने लग जाता है और एक दम से ही वो चीलाता है तबी हम देखते हैं कि आखिरकार वेजिटा इस अटैक को डिफलेक्ट करने में काम्याब हो गया है तबी हम वेजिटा को एक बारी फ्रिसे देखते है वेजिटा पहले के मुकाबले काफ़जा तक घायल हो गया होता है पर फिर भी उसके चहरे पे स्माइल होती है वेजीटा ने चान बूच के गोहान के अटैक को खुछ से ठकरानी दिया वो चाहता तो इस अटैक को कभी भी डिफलेक्ट कर सकता था गोहान वेजीटा को देखता है और गोहान के चहरे पे लड़ने की एकसाइटमेंट साफ दिख रही होती है गोहान अपने मन में बहुता है क्या वेजीटा की ताकत पहले की मुकाबले साधा हो गई है क्या ऐसा पॉसिबल है कि वो लड़ते लड़ते और साधा ताकत वर होता जाता हो नहीं वो मेरे अटैक के बाद साधा ताकत वर हो गया है उसने वो अटेक डारेक्ली जेला था गोहान आकिर कार समझ पा रहा है कि अल्टराइगो कि इस तरीके से काम करता है अल्टराइगो की फॉर्म में वेजिटा जितना साथ डैमेज लेता है वो उतना ही साथ ताकत पर होता जाता है पर वेजिटा को इस बात का भी ध्यान रखना होता है कि वो जरूर से जादा डैमेज ना ली क्योंकि अगर वो ऐसा करता है तो हो सकता है कि वो फाइट को हार भी चाही हम देखते हैं कि वेजिटा के चेहरे पे भी फाइट के एकसाइटमेंट साथ दिख रही होती है इसके बाद हम फिर से गोहान को देखते हैं गोहान को थोड़ा बहुत समझा गया है कि वेजिटा ने अभी अभी क्या किया गोहान ने अंचाने में ही अपने अपरेंट याने कि वेजिटा को थोड़ा बहुत और ताकत बब बना दिया है गोहान अपने मन में बोलता है कि मुझे इस fight को जल्द से जल्द खतम करना होगा वेजीटा इसके बाद बहुत बड़ी smile के साथ एक दुम से ही गोहान पर attack करने के लिए बढ़ने लग जाता है वेजीटा के औरा को देखके ये बात कलियर है कि उसके स्पीड और ताकत पहले के मुकाबले काफ़े जाता बर गई है वेजीटा गोहान तक पहुँचके एकड़म से उसे एक पंच मारता है पर गोहान इस attack से खुद को बहुत ही अराम से डिपेंट कर लेता है पर वेजीटा का ये पहला attack से रफेक डिस्ट्रेक्शन था हम इसके बाद वेजीटा के दूसरे हाथ को देखते हैं हम देखते हैं कि उसके हाथ में एक हकाई का attack है एक powerful ball pure destruction की वेजीटा आखिरकार बोलता है हकाई वेजीटा के इस attack को शूट करते ही हम देखते हैं कि गोहान इस attack से नहीं बच पाता आखिरकार गोहान हकाई के इस बहुत ही powerful attack की चपेटे में आ गया है हम देखते हैं कि गोहान दर्ज से चिला रहा होता है वेजिटा ने ये अटैक गोहान को मालने के लिए शूट नहीं किया था वरना डिस्ट्रक्शन की एनरजी कुछ ही परों में किसी को भी तभा कर सकती है पर गोहान अभी भी सिंदा है पर वो दर्श से कर रहा रहा है गोकू इस फायट के बीच में इंटरफेर नहीं कर सकता वो बस अपने बेटे को नीचे से देख रहा होता है और बोलता है गोहान गोहान इस बहुत ही पाफुल अटैक से बाहर आने के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहा होता तबी गोहान एक दिम से बोलता है डैड आपने ना जाने मुझे कितनी बारी बचाया है गोहान एक बारी फिर से अपनी मेमरीज में जाने रख जाता है और याद करता है कि उसके फादर ने उसके कितनी बारी रख्शा करी है गोहान उस समय बहले ही एक बच्चा था पर गोहान की गलतियों को सुधारने के लिए गोकु हमेशा उसके पीछे खड़ा था गोहान अपने मन में बोलता है कि ना जाने और कितनी बारी आपको मुझे आके बचाना पड़ेगा गोहान अपनी उन गलतियों को भी याद करता है जब वो अर्मुष बढ़ा हो चुका था इसके बावजूद भी उसने कई बारी धर्ती को निराश किया है गोहान का खुद पे गुसा आखिरकार फटने लग जाता है वो बोलता है नहीं फिर से कभी नहीं एकदम से ही गोहान के अंदर से एनर्जी का एक बहुती बड़ा एक्स्प्लोशन होता है हम देखते हैं कि उसके अंदर से काफ़ सारी वाइड एनर्जी निकलती है जिसके वजासे वो आखिरकार वेजिटा की हकाई एनर्जी को अपने उपर से हटाने में कामियाब हो चाता है वेजिटा भी ये देखके काफ़ हैरान था बहले ही गोहान वेजिटा के अटैक से बाहरा गया हूँ पर उसके हालत काफ़ चाता खराब हो चुकी है हम देख सकते हैं कि उसके पूरे शरील पे चोटे है गोहान को देखके आसा रखता है कि अब उसके अंदर लड़ने की बिल्कुल भी एनर्जी नहीं बची है पर ये बात गोहान भी बहुत अच्छे तरीके से जानता है कि ये लड़ाई अभी खतर नहीं हुई है एकदम से ही गोहान अपनी आखे खुलता है वेजिटा इसके बाद गोहान की तरफ देखता है और शांती से बोलता है क्या तुम यहीं पर रुकना चाते हो मुझे उमीद है कि तुम अभी भी आगे जा पाओगी ना ही तुम और ना ही मैं अभी तक अपनी पूरी ताकत का इस्तुमार करके लड़े है पर शायद तुम्हारे लिए तुम्हारी ताकत इत्ती साथा बढ़ाना यही काफी हो गया है वेजीटा इसके बाद एकड़ से अपने हाथ के तरफ देखता है और एक मुट्गी बनाता है वेजीटा बोलता है क्या तुम्हें पता है कि इस वक्त तुम क्या महसूस कर रहे हो तुम्हें तुम्हारे अंदर से इस वक्त बहुत सदा excitement की feeling आ रही होगी और तुम्हें लग रहा होगा कि इस वक्त दर की बिल्कुल भी जोरत नहीं है ये तुम्हारा सेयन खून है जो कि लड़ने के लिए खौल रहा है तब ही हम फिर से गोहान को देखते हैं गोहान काफ़ जादा excited और काफ़ जादा निराश भी डग रहा होता है वेजीटा समझ जाता है कि गोहान इस वक्त चा महसूस कर रहा है वो बोलता है कि भले ही तुम एक सयन हो पर इसका मतलब ये नहीं है कि तुम किसी भी तरीके से कम धर्तिवासी हो गोहान एकदम से ही वेजीटा की तरफ देखता है और उसकी बाते समझने की कोशिश करता है वेजीटा गोहान से बोलता है कि पर अब समय आ गया है कि तुम अपनी दोनों दरोहर यानि कि सयन और धर्तिवासी इन दोनों को लेके आगे बढ़ो और दोनों को आखिरकार पूरी तरीके से अपना लो तभी हम गोहान को देखते हैं गोहान के चेहरे पे एकदम से समय राजाती है और एकदम से ही लडने के लिए वो बहुत साथ एक्साइड़ेट लगने रच जाता है तभी गोहान एकदम से ही पावर अप करता है हम देखते हैं कि पहले के मुकाबले उसकी ताकत बहुत साथ बढ़ जाती है तभी हम वेजिटा को देखते हैं वेजिटा भी अपनी अल्टरा एगो की असली ताकत को बाहर निकालता है आखिरकार गोहान वेजिटा की फाइड अपनी फाइनल स्टेजिस में पहुँचने वारी है और इसके आगी क्या हुआ ये हम जाने के नेक्ट वीडियो में क्योंकि दोस्तों आज की हमारी ये वीडियो यहीं पे खतम होचाती है मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि आज की ये वीडियो आप लोगो कैसी लगी अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर वेजियों कीजिएगा जिसनल लोगों ने वी तक चानल को सब्सक्राइब कर ले ताकि उन्हें सारे की सारे वीडियों चंटो टाइम मिलती रहें तो जलिए दोस्तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मैं मिलता हूँ आप लोग को अपनी नेक्श वीडियो के साथ अब तक के लिए बाई दोस्तो और थेंक्स वर वाचिंग